नमस्कार, मैं सोनी ओझा, स्वागत है आपका INN24 NEWS में। बढ़ते हैं आज की प्रमुख खबरों की ओर। धनबाद जिला अंतर्गत निरसा प्रखंड के पंडरा पश्चिम पंचायत में सरकारी योजना के तहत हुई सरकारी पैसों का गबन। आपको बता दें कि पंडरा पश्चिम पंचायत के मुखिया रॉबिन धीवर के खिलाफ पंचायत के उपमुखिया तारकनाथ मलाकर ने मोर्चा खोलते हुए मुखिया के द्वारा पंचायत में हुई गड़बड़ी और सरकारी पैसों का गबन का खुलासा किया। उपमुखिया का कहना है कि उनके द्वारा आरटीआई फाइल किया गया था और आरटीआई की रिपोर्ट के मुताबिक मुखिया के द्वारा की गई योजनाओं में काफी गड़बड़ी देखी गई, जिसमें पंचायत सेवक भी शामिल रहे। शौचालय से लेकर पीसीसी सड़क, सामुदायिक भवन, लगभग सभी योजनाओं को कागज कलम में तो सब कुछ सही दर्शाया जा रहा है, परंतु धरातल में इसकी सच्चाई कुछ और ही है। मुखिया के द्वारा दूसरी पंचायत के लोगों में लाभुक समिति में चयन कर दिया गया ठेका। यहां तक कि मुखिया जी अपने ही भगना को पंचायत का ठेकेदार बनाने से बाज नहीं आए। उपमुखिया ने मीडिया के सामने मुखिया रॉबिन धीवर के एवं पंचायत सेवक को मिली भगत से पंडरा पश्चिम पंचायत में योजना में गड़बड़ी और सरकारी पैसे की गबन का आला अधिकारियों से जांच करने का आवेदन किया।
रोड से विष्णु के घर तक पीसीसी बना है, वो दो पार्ट में बना है और उसका दोनों ही जो ठेका है एक ही लाभुक को दिया गया है और ये दो टाइम पर बना था और दोनों लाभुक का यहाँ से कोई लेना देना नहीं है। ये दूसरा टोला का है, ये नहीं है कि वहाँ का आदमी नहीं है, वहाँ का आदमी रहते हुए भी दूसरा टोला के आदमी को ये ठेका दिया गया। तो ये तो नियम के एकदम विरुद्ध है कि भाई जहाँ है वहाँ के आदमी को दिया जाना चाहिए।